हलो दोस्तो मैं हूँ सादिक आज की वीडियो में हम बतलाएंगे ये जो सेल्फ मोटर मेरा जब खोलते हैं तो यहाँ पे एक स्कुरू रहता है एक स्कुरू यहाँ पे रहता है एक स्कुरू जो रहता है बोडी अर्थ का रहता है और ये पलास्टिक दोनों स्कुरू से तो हमने क्या किया यह अंदर में दोगो पलास्टिक लगाने के बाद उपर वाला पलास्टिक लगाया और फेवी क्यूक दोनों जगा पर दिये जहां पर इस कुरूव है दोनों जगा फेवी क्यूक मारे हैं अब बहुत देर तक इसको सुखने के लिए देना है ताकि बिल्क इसको हलका से टेड़ा करके इसको खोल सकते हैं और इजली लगा सकते हैं ये जो अर्थवला है हमने इसको कैसे दिया हूँ आप ये देख लीजे यहां पर देख रहे हैं हमने ड्रील मसीन से एक सुराग किया हूँ होल किया हूँ और कहां पर होल करना है तो आप देख लीजे यहाँ पे जो अर्थवले लगता है कारबन, इसका थोड़ा सा जेश्ट हम साइड में किये हैं, यहाँ पे हम सुराख किये हैं, सुराख करने के बाद 8 नमबर नड़ बोल से इसको टाइट कर दिये हैं, कारबन का सुराख बढ़ा था, ड्रील मसिन से हमने थोड़ा सा होल अब आई स्टार्ट हो जाएगा, हमने इस तरीका से कई बार किया हूँ, यह प्रोब्लम हमारा सॉल्व हुआ है, इसमें कोई भी दिक्कत नहें होता है, आप भी कर सकते हैं, मोटर कम्पिलिट चेंज करने का कोई जरूरत नहें हैं, आप रिपेयर करके बना सकते हैं, तो अलास्टिक हटाने का आपका कोई जरूरत नहीं है, आपका सेल्फ मोटर चालू हो जाएगा, तो यह हमारा वीडियो कैसा लगा, अगर यह वीडियो अच्छा लगा, तो फिलिस लाइक करें, सब्सक्राइब करें, हमारे चैनल को सपोर्ट करें, फिर मिलेंगे अगले वीडियो में